ਜੈ ਸਾਈਂ ਜੀ, ਜੈ ਸਾਈਂ ਜੀ, ਜੈ ਬਾਬਾ ਮੁਰਾਦ ਸ਼ਾਹ ਵਲੀ ਜੀ। ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਦੋਸਤੋ ਤੁਹਾਡਾ। ਸਾਈਂ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਤੇ ਮਿਹਰਾਂ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ, ਸਾਰਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਵਸਦੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਮੇਰਾ ਸਲਾਮ ਹੈ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਸੌਰਵ ਤੇ ਦਾਤਾ ਜੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਹਰਾਂ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਣ। ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਤੀਸਰੇ ਪਾਰਟ ਤੇ ਗੱਲ ਕਰਾਂਗੇ। ਸਟੋਰੀ ਹਿੰਦੀ 'ਚ ਹੀ ਹੈ, ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਪੰਜਾਬੀ ਮਾਂ ਬੋਲੀ है। अब जब दूसरा पार्ट था जो, उसका डिस्क्रिप्शन नीचे दे दिया जाएगा आपको, आप वहाँ से देख सकते हैं कि कैसे बापूजी ने परीक्षाएं ली साईं जी की। अब जब परीक्षा चलती थी साईं जी की, साईं जी की परीक्षाएं, गुरु देखो, गुरु ने परीक्षाएं लेनी होती हैं अपने बच्चे की, क्योंकि जब जो बच्चा होता है वो भी तो गुरु की परीक्षा लेना, परीक्षा नहीं लेता, पर यह है कि एक बार देखता ज़रूर है कि पानी पिए छान के ते गुरु बनाइए जान के। गुरु को जानना तो पड़ेगा ही ना कि गुरु वही गुरु है जिसकी मुझे प्यास है, क्या वही पानी है, वो वही समंदर है जिसकी मुझे तलाश है। तो फिर साईं जी की भी परीक्षाएं हुई और वहाँ पे एक साईं इकबाल शाह जी की बताई हुई बात की, वहाँ पे भोरा कटाया गया, भोरा बनाया गया और साईं जी नीचे, बापू जी ऊपर, और वहाँ फिर उन्होंने इबादत की। पहले उन्होंने बाबा मोहना जी को पूछा कि आप जा कौन हो आप, जैसे बापू जी पूछते थे तो बाबा मोहना बोला कि मैं आपका बच्चा। कहते अगर मेरा बच्चा है तो नीचे जाएगा तू भोरे में? वो कह रहे, वो तो पहले ही बहुत डरते थे, वो कह रहे नहीं बाबा जी मैं नहीं जाऊंगा नीचे। बापू जी साईं जी को बुलाया कि कौन है तू, तो साईं जी बोले कि मैं आपके दर का दरवेश हूँ बापू जी। तो उन्होंने फिर उनको जब कहा कि भोरे के अंदर जाओगे, तो बोले हाँ जी ज़रूर जाएंगे आपकी बात। उन्होंने कहा और गुरु ने कहा और हम करेंगे। तो उन्होंने बापू जी को ऐसे ही सजदा सलाम किया और फिर बैठे भोरे में। कहते हैं कि काफ़ी साल बाद, डेढ़ साल में, मतलब एक साल बाद जब वो बाहर निकले तो साईं जी को झांझर बांध दी गई थी बापू जी महाराज जी की ने अपने हाथों से कि ये झांझर आज से दुनिया आपको साईं साईं कहा करेगी। पर जो बापू जी महाराज दरबार के गद्दी नशी हैं बाबा देवशाह जी, उन्होंने कहा है कि साईं जी ने भोरा नहीं काटा था। वो ये कहते हैं कि साईं जी ने भोरा नहीं काटा था। बाकी अब क्या बात है, क्योंकि इकबाल शाह जी, विक्की शाह जी ने कहा था कि भोरा काटा था, बाबा देव शाह जी ने कहा कि साईं जी ने भोरा नहीं काटा था। वहाँ बात ये हुई थी कि साईं जी को बाबा मुराद शाह जी के बोल थे कि उन्होंने गद्दी उधर संभालनी है। तो जब बापू जी ने उनको उधर जाने को कहा तो साईं जी जाते नहीं थे। साईं जी कहते थे कि मैं तो आपके पास ही रहूँगा। पर फिर साईं जी जब माने कि मैंने जाना है, क्योंकि बापू जी ने, बाबा मुराद शाह जी जो थे वही सिर्फ बापू जी महाराज को नाम से पुकारते थे ब्रह्म जोगी। बाकी जितने भी मस्त हुए हैं, जितने भी फ़कीर हुए हैं, वो बापू जी ही कहते थे उनको, वो बापू जी ही कहते थे। तो उन्होंने कहा कि आप दूसरी तरफ जाओगे। तो साईं जी बोले अगर मैंने उधर जाना है तो मैं, मैंने बापूजी वहाँ दरबार बनाना है। तो बापूजी ने उनको वर दिए थे कि हाँ वहाँ दरबार में काम कभी रुकेगा नहीं, काम चलता रहेगा। और आज भी देखिए आप जाके वहाँ पे काम चल ही रहा होता है, कभी भी चले जाइए, कभी कुछ नया बन, बन ही रहा होता है। तो बापूजी की ये एक बोल थे। दूसरे थे कि जो भी मुंह से बोला जाएगा वो उसी वक्त पूर्ण रूप से हो जाया करेगा आपके। और तीसरा था कि पैसे की कभी कोई कमी ना रहेगी। और चौथी उन्होंने आंख तो दे ही दी थी, मुर्शद के पास से उनको आंख तो मिली गई थी वो, जिससे वो सारा ब्रह्मांड सारी दुनिया देख लेते थे। तो साईं जी को बापू जी ने ये वर दे के वहाँ से बाबा मुराद शाह सरकार, जहाँ तन तन गद्दी मियाँ गौसे आजम दस्तगीर जी, बाबा मलक शाह, बाबा गुलाब शाह, बाबा शेरे शाह, बाबा मुराद शाह, बापू जी ब्रह्म योगी जी महाराज जी, गुरु पीरो मुर्शद साईं गुलाम शाह, बाबा लाडी शाह, बाबा चिंता, बाबा अमीर चंद जी, बाबा अली अहमद शाह सच्ची सरकार मडाली शरीफ वाले महाराज, अलमस्त बापू लाल बादशाह जी, राजी शाह रब मियाँ मस्त वालिया जी, शाह कोट वाले मस्त। तो ये जो गद्दी वहाँ पे चली तो साईं जी फिर अपने उस दरबार में चले गए। तो साईं जी ने फिर वहाँ पे बाकी सेवा संपूर्ण की। साईं जी से मुर्शिदों का मेल हुआ, मुर्शिदों के बाद वो वहाँ गए। तो फिर जो उनकी वहाँ पे जब वो रहते थे बापूजी के पास, तो उनकी परीक्षाएं भी हुई, सेवा भी हुई, उनके उन्होंने सेवा भी की और वहीं वहीं पे उन्होंने सारा गुरु ज्ञान भी प्राप्त किया। और वहीं से ही जो बापूजी महाराज की दरबार की जो चलते हैं वही इस तरफ भी वही रस्में हुई। तो बाबा मुराद शाह जी के दरबार में वहाँ से फिर साईं जी आए। और पहले जब छोटे थे तो रोते थे कि मुझे यहाँ नहीं बैठना है बापूजी, मुझे अपने साथ ले जाओ। तो बापूजी ने फिर जो बाबा मुराद शाह जी के बोल थे उसी हिसाब से बापूजी ने उनको इस दरबार में भेज दिया। तो साईं जी ने आगे यहाँ पे अपनी जो सेवा थी वो आगे कंटिन्यू रखी, आगे चलती गई उनकी सेवा। तो उन्होंने फिर अपने मुर्शिदों की सेवा वहाँ की। और जब आप वहाँ सलाम करते हो ना, जब आप बाबा मुराद शाह जी को सलाम करते हो, साईं जी को सलाम करते हो, एक बार उस दरबार में चले गए तो जितनी भी सरकारें हैं, जितनी भी रब सरकारें हैं, जैसे बाबा गुलाब शाह जी, बाबा मलक शाह जी, बाबा शेरे शाह जी, बाबा मुराद शाह जी, दाता अली अहमद साहब, बाबा चिंता जी, बाबा अमीर चंद जी, रुड़के कला वालियां सरकारां, राजी शाह रब मस्त मियाँ वालिया जी, अलमस्त बापू लाल बादशाह जी, बाबा मोहकम दीन शाह वली अल्लाह चिश्ती सरकार, कादरी सरकार, कादरी गद्दी है वो, वो गद्दी मियाँ गौस पाक कादरी परिवार की गद्दी है। सबसे बड़े पीरान पीर जी जो थे गौस पाक सरकार, उनकी गद्दी है। और सारी सरकारें एक साथ ही वहाँ उस शख्स पे रहमत करती हैं जो वहाँ पे जाके एक बार सजदा करता है और मुरादें पूरी होती हैं। अब अगले भाग में हम बात करेंगे कि साईं जी और गुरदास मान साहब का गुरदास मान साहब से उनका मेल कैसे हुआ और गुरदास मान साहब वहाँ कैसे आए और क्या हुआ, सारी बात अगले भाग में होगी। यहाँ तक बाबा मुराद शाह जी, बाबा शेरे शाह जी जो थे उनके गुरु थे। बाबा मुराद शाह जी का नाम विद्यासागर था। गुरु जी की मौज हुई बाबा शेरे शाह जी की थी। उन्होंने बाबा मुराद शाह जी को बाबा मुराद शाह नाम से नवाजा और कहा कि जब तक इस दुनिया में हो तभी भी मुरादें पूरी होंगी जो आपके दर पे आएगा, और जब आप पर्दा कर जाओगे दुनिया से, जब आप रूहानी रूप मतलब फानी दुनिया से पर्दा कर जाओगे पर यहीं रूपोश हो जाओगे, पर यहीं पे आप मतलब आना जाना आपका लगा रहेगा। तो यहाँ पे आपके जाने के बाद भी जो भी यहाँ आपके नाम से माथा टेकेगा तो उसकी मुरादें पूरी होंगी। तो बाबा मुराद शाह जी को वो जगह मिली और साईं जी आगे बैठे, क्योंकि बाबा मुराद शाह जी ने उनको बोल निकले हुए थे कि आप बैठोगे और आपके फ़कीर बनेंगे, उनके पिताजी को बोला था। तो बापूजी महाराज जो थे, बापूजी ब्रह्म योगी जी महाराज जी, उन्होंने फिर वो बंदूक चलानी सिखाई साईं जी को, जो अंदर मौजूद थी, जो अंदर मौजूद थी, फ़कीरी अंदर थी, उसको रोशन करने में बापूजी ने साईं जी की, साईं जी के ऊपर मेहर की, नज़रो करम की, और फिर साईं जी जो विजय था वो लाडी साईं सरकार बन गए और लोगों की मुरादें पूरी होने लगी। क्योंकि वर थे कि एक तो दरबार नहीं रुकेगा, दरबार बड़ा बनेगा, आलीशान बनेगा, शाहाना दरबार बनेगा, और जो भी मुंह से कह दिया जाएगा वो होगा ही होगा। तीसरा आंख भी दी थी, और चौथा कभी भी लक्ष्मी की कमी नहीं हो सकती वहाँ पे। और दाता जी तो थे ही रहमतों के मालिक, और बाबा मुराद शाह जी की रहमत तो अंदर ही थी। तो ऐसे बापू जी ब्रह्म योगी जी महाराज जी ने जब लाडी साईं को लाडी कह के पुकारा कि लाडी ये लो झांझर दी, तो बांधी, तो फिर बाबा लाडी शाह सरकार फिर वहाँ से विजय से बने साईं सरकार गुलाम शाह उर्फ बाबा लाडी शाह जी मस्त सरकार, क्योंकि बापू जी महाराज जी ने उनको लाडी कह के पुकारा था। तो और फ़कीरों में जो बापू जी ने नाम रख दिए वही मकबूल हुए। सो सबको सलाम है। दाता जी आपको रहमत भरी ज़िंदगी बख्शें और चढ़दी कला बख्शें, आपको तंदुरुस्ती बख्शे, तंदुरुस्ती बख्शे, साईं जी मेहर करें। और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपको मालूम ही है कि पिछला चैनल एक बहुत बड़े मुकाम पे था, पर अब देखते हैं क्या होता है। और आपकी प्यार बनाए रखिए। ਬਾਕੀ ਦਾਤਾ ਜੀ ਸਭ ਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰੱਖਣ। ਜੇ ਕੋਈ ਮੈਥੋਂ ਗੱਲ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਗਲਤੀ ਹੋ ਗਈ, ਮਾਫੀ ਦਾ ਹੱਕਦਾਰ। ਜੈ ਸਾਈਂ ਜੀ ਦੀ, ਜੈ ਸਾਈਂ ਜੀ ਦੀ।